हम लोग कर्मचारी संघ के बैनर तले नौ सूत्री मांगों को लेकर कर रहे हैं और एक सूत्री मांग जो है राजभवन को दिया गया है, जिसमें बहुत मुख्य मांग है कि एक कर्मचारी प्रतिनिधि को कार्य परिषद सदस्य बनाया जाए। अगर ये मांगे पूरी हो जाती है तो बहुत सारे कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान ऐसे ही हो जाएगा और बार बार कर्मचारियों को हड़ताल, धरना, प्रदर्शन की स्थिति नहीं आएगी। इसके अलावा नौ सूत्री मांग में कर्मचारियों का जो सातवें वेतनमान के चौथे किस्त के एरियर्स का भुगतान अभी तक नहीं हुआ है, जबकि राज्य शासन के सारे कर्मचारी को भुगतान हो चुका है। इसके अलावा सेवानिवृत्त कर्मचारी जो है उनके चारों किस्त के एरियर्स का भुगतान करने की मांग है। लैब अटेंडेंट को लैब टेक्नीशियन और लैब टेक्नीशियन जो है उसको टीओ बनाने की मांग है। कोरोना काल में मृतक कर्मचारियों के आश्रितों को अनुकंपा नियुक्ति अतिशीघ्र दिया जाए और कर्मचारियों के जो ट्यूशन फीस वगैरह है, कर्मचारियों के बच्चे जो पढ़ रहे हैं उनके ट्यूशन फीस में बढ़ोतरी चाहिए। इसके अलावा हमारे कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों और विश्वविद्यालय प्रशासन के अधिकारियों के साथ प्रति माह समीक्षा बैठक होनी चाहिए। इसके अलावा जो है हमने वाहन भत्ता के संबंध में विश्वविद्यालय प्रशासन और राजभवन राज्य शासन से निवेदन किया है कि वाहन भत्ता जो कटौती किया गया है कर्मचारियों का लगभग उनहत्तर लाख रुपया, वो नियम विरुद्ध है, इस पर जांच किया जाए और हमारे कर्मचारियों को वाहन भत्ता की संपूर्ण राशि वापस किया जाए।
ये सातवें वेतनमान के चौथे एरियर्स के भुगतान को लेकर आप लोग बैठे हैं यहाँ पे।
सातवें वेतनमान का जो चौथा किस्त है हमको नहीं मिला है अभी तक के। चार महीना पहले हम लोगों ने आवेदन दिया था, निवेदन भी किए दो चार बार रजिस्ट्रार साहब से, फिर भी हमको नहीं मिल पाया है। शासकीय कर्मचारी को जिस प्रकार दिया गया है उन्हीं नियमों के तहत विश्वविद्यालय को देना चाहिए। आयुक्त उच्च शिक्षा संचालनालय ने भी आदेश जारी किया है, उच्च शिक्षा मंत्रालय ने भी आदेश जारी किया है कि कर्मचारी को दिया जाए। उसी आदेश का पालन करके विश्वविद्यालय ने भी तीन किस्त का एरियर का भुगतान अक्टूबर नवंबर में किया था, जब हम लोग हड़ताल किए थे। अभी चौथा किस्त देने के लिए अड़ंगा लगा रहे हैं, शासन के आदेश को पालन नहीं कर रहे। विश्वविद्यालय खुद अपना स्वयं आदेश निकाला है, उच्च शिक्षा मंत्रालय के आदेश को फॉलो करते हुए, संचालनालय के आदेश को फॉलो करते हुए, जब जब राज्य शासन के कर्मचारियों को चौथा पांचवा किस्त दिया जाएगा तब तब विश्वविद्यालय भी उन किस्तों को देगा अपने कर्मचारियों को। लेकिन अपने ही आदेश को और उच्च शिक्षा विभाग के संचालनालय मंत्रालय के आदेश को पालन नहीं कर रहा है। इससे कर्मचारी पूरे पीड़ित हैं और अपने आप को बहुत ये समझ रहे हैं और शासन के आदेश का पालन और अपने विश्वविद्यालय के आदेश का पालन कर विश्वविद्यालय कर्मचारियों को चौथे किस्त का एरियर्स का भुगतान तत्काल किया जाए, तभी हड़ताल समाप्त होगी। और सेवानिवृत्त कर्मचारियों जो होते हैं उनका पेंशन निर्धारण आज तक नहीं हो पा रहा, छठवें वेतनमान में हो रहा है। वो जब ये पूरा हो जाएगा तब सातवें में उनको पेंशन निर्धारण होगा, उनका भी परिवार पलेगा पढ़ेगा, दवाई पानी सबकी जरूरत आवश्यकता रहती है कर्मचारियों की, वो पूरी होगी।
जी, कर्मचारी संघ के बैनर तले जो हड़ताल आज से चालू हुई है, उसमें मुख्य मुख्य दस बिंदु हैं जिसमें कर्मचारी संघ यहाँ पर हड़ताल कर रहे हैं जो है, उसमें प्रमुख मांग जो है चौथे किस्त का एरियस, चौथे किस्त का जो एरियस है वो भुगतान नहीं हो पाया है, जिसके जिसकी वजह से हम लोग कई बार पत्राचार भी किए, विश्वविद्यालय में दिए भी यूनियन के माध्यम से, लेकिन क्या है तीस तीन किस्त पे भुगतान करने के बाद चौथे किस्त में ऑडिट ने ऑब्जेक्शन है ये बोल के पेमेंट को रोक दिया है, जबकि शासन के अन्य विभागों में वो सारी चीज़ें पेमेंट हो चुकी है। और संघ ये लगातार मांग कर रहा है कि चतुर्थ वर्ग मतलब चतुर्थ किस्त जो है का, का भुगतान तत्काल किया जाए। सेवानिवृत्त कर्मचारियों को जो है उनके जो वेतनमान पे वो रिटायर हो रहे हैं उस पर फिक्सेशन करके उनको पेंशन और अन्य लाभ दिया जाए और उनको भी चारों किस्त का भुगतान किया जाए।
ये लैब टेक्नीशियन पदोन्नति की भी आप लोग मांग कर
जी, जो शासन में जो स्वीकृत पद हैं जिसमें लैब अटेंडेंट को लैब टेक्नीशियन बनाया जाए, शासन में ये चीज़ हो रही है और उनको लैब टेक्नीशियन, लैब अटेंडेंट से लैब टेक्नीशियन प्रमोट किया जा रहा है, परंतु विश्वविद्यालय ने यहाँ पर जो है जो नियम बनाए हैं उसके तहत लैब अटेंडेंट को एलडीसी बनाया जा रहा है, जो कि नियम विरुद्ध है। उसका संघ भी विरोध कर रहा है कि लैब अटेंडेंट को लैब टेक्नीशियन के पद पर पदोन्नति प्रदान किया जाए।
ये कोरोना संक्रमण काल में जिन कर्मचारियों की मौत हुई है उनके आश्रितों को भी अनुकंपा नियुक्ति की मांग आप लोग लगातार कर रहे हैं।
जी जी, ये तो मतलब पूरे प्रदेश स्तर पे हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री महोदय ने जैसे कि पहले ही घोषणा कर रखी है कि भर्ती नियमों में दस प्रतिशत की छूट देकर तत्काल अनुकंपा नियुक्ति प्रदान की जाए करके, तो हमारी भी यही मांग है हमारे विश्वविद्यालय से कि हमारे जो कर्मचारी साथी जो हैं कोरोना काल में मृत्यु को प्राप्त हुए हैं, उनके परिवारजनों को, उनके जो आश्रित जन हैं, उनको तत्काल सहानुभूतिपूर्वक यहाँ पर अनुकंपा नियुक्ति प्रदान की जाए।
ये ट्यूशन फीस की बात भी लगातार आप लोग कर रहे हैं।
ये ट्यूशन फीस ऐसा है कि आज के इस महंगाई के दौर में जैसा कि सभी को पता है कि हम अगर अपने बच्चों को प्ले ग्रुप, नर्सरी या केजी वन स्तर पे भी अगर हम स्कूल में पढ़ाते हैं तो उनका खर्चा मिनिमम कम से कम 25 से तीस हज़ार रुपये आता ही है। तो हमारी मांग ये है कि जो चार हज़ार रुपये हम हमको मिलता है बच्चे के ट्यूशन फीस के रूप में, तो विश्वविद्यालय से हमारा ये निवेदन है कि उसको चार हज़ार से बढ़ाकर इस महंगाई को देखते हुए कम से कम दस हज़ार रुपये किया जाए, ताकि इससे हमको आर्थिक सहायता हो और हम अपने बच्चों को अच्छे से अच्छा एजुकेशन दे सकें और समाज की मुख्य धारा में लाकर उनको एक अच्छा व्यक्तित्व के साथ अच्छा व्यक्ति बना सकें।
ये विश्वविद्यालय कर्मचारी संघ जो है आज से प्रदर्शन कर रहा है।
कई सारी ऐसी मांगे हैं जिनके लिए लगातार आप लोग आंदोलन करते आए हैं और आज भी उसी पर कर रहे हैं।
जी। सर, ये हमारे साथ समस्या ये है कि हम बड़े इतने बड़े शिक्षण संस्थान के कर्मचारी होते हुए भी हमें अपनी हर मांगों के लिए लड़ना पड़ता है। बिना लड़े मतलब हमको कोई चीज़ मिल ही नहीं सकता। जब वही तीसरा सातवें वेतनमान के तीन किस्तों का भुगतान पिछले हमारे हड़ताल में किया जा चुका है, तो चौथे वेतनमान में मतलब चौथा किस्त को देने में फिर क्यों प्रॉब्लम आ रहा है? लेकिन ये हमारा जो विश्वविद्यालय प्रशासन है वो बार बार शासन के आदेश और उसके उच्च शिक्षा संचालनालय के आदेश, इन दोनों के बीच टालम टोल करते रहता है और हमको मजबूर करता है कि हम हड़ताल करें, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि बिना कर्मचारी के हड़ताल किए कोई, मुझे ऐसा लगता है कि हमारा प्रशासन ही सक्षम नहीं है कि वो ऐसे आदेश स्वयं निकाल सके। अगर जो नियम शासन के कर्मचारियों के लिए लागू होता है उनको बिना किसी मांग के मिल जाता है, तो हमको क्यों नहीं मिलता? वो भी हमारा अधिकार है, हमने काम किया है, वो हमारा अधिकार है, तो उसको स्वयं उनको हमको देना चाहिए, प्रदान किया जाना चाहिए। और हम लोग को भी सर ऐसा कुछ है नहीं कि धूप में बैठ के ज़बरदस्ती यहाँ पर बच्चों को परेशान करना है। कितने सारे बच्चे बाहर से आते हैं, सबका कार्य प्रभावित हो रहा है, लेकिन इन लोग पता नहीं क्यों हमको ध्यान नहीं देते और बार बार सबको यही बोलते हैं कि कर्मचारी हड़ताल करके व्यवधान उत्पन्न कर रहे हैं, जबकि हम लोग अपने स्वयं के अपने अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं। और मुझे लगता है कि हमको लड़ना नहीं चाहिए, हमें मिल जाना चाहिए, क्योंकि शासन और उच्च शिक्षा संचालनालय का दे के उन लोग हमारा हर कार्य रोकने की कोशिश करते हैं। धन्यवाद।
ये सरकार के आदेश के बावजूद लगातार जो है कहाँ पे दिक्कत आ रही है जो इस तरह से आप लोग को धरना प्रदर्शन करना पड़ता है, क्योंकि सरकार तो आदेश कर देती है।
नहीं, सरकार तो आदेश कर देती है, उसका जो है विश्वविद्यालय प्रशासन गलत व्याख्या करती है। पहले बार जब हम लोग हड़ताल किए थे तो शासन का आदेश आया, तो फिर ये कहा गया कि शासन का आदेश है, मंत्रालय का आदेश है, हमारा तो अधिकारी जो है संच, संचालनालय है, जब तक आयुक्त महोदय का पत्र नहीं आएगा तब तक हम कर्मचारियों को सातवां वेतनमान लागू नहीं करेंगे। हड़ताल जारी रही, दूसरे दिन फिर संचालनालय के भी आ गया। अब दोनों आदेश आने के बाद में ही हमारा विश्वविद्यालय प्रशासन सातवें वेतनमान के तीन किस्तों का एरियर्स का भुगतान किया। उस आदेश में स्पष्ट लिखा है विश्वविद्यालय प्रशासन ने कि अब शासन द्वारा जब जब भी एरियर्स वगैरह के भुगतान करने की बात आएगी तो जैसे राज्य शासन के कर्मचारियों को मिलेगा वैसे ही हम अपने कर्मचारियों को दे देंगे। लेकिन आज की स्थिति में फिर से वही रोक लगाया जा रहा है, ये कह के कि भाई वो एक सात अट्ठारह से लागू है कि एक एक दो हज़ार सोलह से लागू है। हमारा ये कहना है जब कर्मचारियों का आप तीन किस्त का भुगतान एरियर्स का कर दिए और हम चौथा किस्त के एरियर्स का भुगतान कर रहे हैं तो आप ये तिथि में आप व्यवधान उत्पन्न कर रहे हैं। हमारा तो कहना है आपने तीन किस्त दिया, वैसे आप चौथा किस्त भी दीजिए और कर्मचारियों को राहत दीजिए। आज कर्मचारियों को शौक नहीं है कि इतनी धूप में कर्मचारी यहाँ पे हड़ताल करने के लिए बैठे।
हमारा बस यही निवेदन है कि जो चीज हमें मिलना चाहिए, नियम कानून के तहत मिलना चाहिए, वो हमें मिलना चाहिए। हम कर्मचारियों के लिए कोई नियम विरुद्ध मांग नहीं करते और यही सब परेशानी को देखते हुए जब हमारे कर्मचारी छोटी-छोटी मांगों को पूरा नहीं किया जाता विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा, तभी तो ये हमारे बहु, अ, कई वर्षों से ये मांग करते आ रहे हैं कि कर्मचारी प्रतिनिधि बनाया जाए कार्य परिषद में, क्योंकि हर मामले कार्य परिषद में जाते हैं हमारे कर्मचारियों का, और वहां कार्य परिषद में कोई हमारी पक्ष को रखने वाला नहीं है। अगर हमारा एक कर्मचारी वहां बैठ जाएगा, निश्चित मान के चलिए हमारे कर्मचारियों की हम सारी मांगों को उसी कार्य परिषद में करवा लेंगे।
ये इन सारी मांगों को लेकर शासन स्तर से आप लोग की कोई बातचीत हुई है, विश्वविद्यालय स्तर से प्रशासन से कोई बातचीत हुई है इसमें?
इस संबंध में राज्य शासन से भी हमारे कर्मचारी भाई जो है संघ के पदाधिकारी मिलके आ चुके हैं, कार्यवाही प्रोसेस में बताया जाता है। वैसे ऑडिट विभाग भी गए थे, ऑडिट विभाग में ये कहना है कि जो तिथि जो है वो क्लियर नहीं है, हम शासन को चिट्ठी लिख देते हैं और जैसे शासन का क्लियर आ जाएगा फिर हम ऑडिट आपत्ति को हटा देंगे। दूसरी बात, हम राजभवन में, क्योंकि हमारे कुलाधिपति ही सर्वे सर्व है, सारे विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति होने के नाते हम राजभवन में हम बार-बार निवेदन कर रहे हैं कि हम कुलाधिपति महोदया के पास बैठ के अपनी कर्मचारी समस्याओं को रख सके और उसके निदान को उपाय करा सके, लेकिन अभी तक हमको राजभवन से समय नहीं मिला है।
ये कर्मचारियों की समस्याओं के निराकरण के लिए हर महीने में समीक्षा बैठक की आप लोग मांग कर रहे हैं।
हमारा ये कहना है कि हमारे कर्मचारी छोटी-छोटी समस्याओं से जूझते हैं, विश्वविद्यालय प्रशासन के पास निवेदन करते हैं। अभी हाल में ही रजिस्ट्रार साहब जो है एक परस्पर संवाद कार्यक्रम रखे थे, उसमें तृतीय चतुर्थ वर्ग कर्मचारी अपनी अपनी समस्याओं को, व्यक्तिगत समस्याओं को रखे, उसमें भी परस्पर संवाद रखा गया, उसमें भी कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान नहीं हुआ है। तो हमारा यह कहना है कि कर्मचारी की छोटी-छोटी मांगों को लेके या छोटी-छोटी समस्याएं हैं उसको निराकरण करने के लिए विश्वविद्यालय प्रशासन के अधिकारियों और संघ के पदाधिकारियों के बीच तो प्रतिमाह समीक्षा बैठक होनी चाहिए, ताकि वो कर्मचारियों का, अ, त्वरित निराकरण हो सके।
एक आखिरी सवाल, कितने कर्मचारी इस पूरे प्रदर्शन में शामिल हैं और आगे आप लोग की क्या कुछ रणनीति रहेगी अपनी मांगों को लेके?
अभी हम कर्मचारी संघ के बैनर तले जो मांग रखे हैं उसमें ये हड़ताल तो कंटिन्यू जारी रहेगा जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती, और हमारे कर्मचारी साढ़े तीन सौ कर्मचारी इसमें शामिल हैं। और ये भी बताना चाहता हूं, यहाँ कर्मचारियों की कमी भी हो रही है और वर्कलोड भी बढ़ रहा है, फिर भी कर्मचारी विश्वविद्यालय को अपना समझ के, क्योंकि संस्था में हम लोग काम करते हैं, अपना समझ के दो दो तीन तीन सीट का भी काम कर रहे हैं, लेकिन कर्मचारी उफ नहीं कह रहे हैं। जब कर्मचारी आपके आदेश पे अपने कर्तव्य का पालन करते हैं। तो आज जब कर्मचारियों के अधिकार की बात आती है तो आप लोग खामोश क्यों हो जाते हैं? कर्मचारियों के लिए प्रयास क्यों नहीं करते? आज कर्मचारी संघ को ये हड़ताल धरना प्रदर्शन करना पड़ रहा है। चार महीने पहले से दिया गया है ज्ञापन जो है मांग पत्र के संबंध में। आज ये अपने आप को ये बताना चाहेंगे कि भाई कर्मचारी हड़ताल पे है, मैं कैसे करूं, क्या करूं। तो आपको तो चार महीने पहले दिया गया था ना, आपको तो विश्वविद्यालय स्तर की मांगों को पूरा कर देना था और पूरा करके कर्मचारी संघ के पदाधिकारियों को बता देना था। तो कर्मचारी संघ जो है दस सूत्री के अलावा एक ही सूत्री मांग रख देते हैं। तो कर्मचारियों की अगर मांग पूरी नहीं होगी तो ये हमारा हड़ताल अनवरत जारी रहेगा, क्योंकि ये हमारे अधिकार की लड़ाई है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय के कर्मचारी जो हैं अब अपनी दस सूत्री मांगों को लेकर यहाँ पे प्रदर्शन कर रहे हैं। जो अनिश्चितकालीन आंदोलन इनका है वो आज से शुरू है और जब तक मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक इन्होंने प्रदर्शन करने का यहाँ पे ऐलान किया है। कैमरा पर्सन राजेंद्र भारद्वाज के साथ श्रीकांत यदु, Sadhna News Raipur.